जूट बोलने वाले को तीन साल की जेल हो जाएगी मैं चुनोती देता हूँ नरंद्रमोदी अगर वुपिंदर रावत जूट बोला है तो यह दिल्ली में मैं हूँ आपके अथाना आपके पुलिसर आपका कानून है जरा गिर्फतार करके मुझे दिखा दो शिद्ध कर दो क कि मेरा आरुप जूता है मैं यह बात इसलिए कहना चाहता हूँ उसका संग्याल लेना चाहिए देश के सुप्रीम कोट को और देश के एक-एक मद्दाता को यह अपमान क्या है नरंद्रमोदी ने नरंद्रमोदी बताए कि वह कम सा जादू है नरंद्रमोदी के पास जो न परिवार बात को और मैं बताना चाहता हूँ नरंद्रमोदी के मंत्री मंडल में प्यूस गोयल बैद प्रकास का बेटा हर बैद प्रकास केंद्रिय राज्यम मंत्री थे अटलविहरी बाचपई के सरकार में बिल्कुल सही पहा नर्यंद्र मोदी ने कि कुछ राजनितिक पाइटियों के वारिस इस देश में गुन की तरह है जिस तरीके से प्यूस गोईल की तरह पिसारा किया गया है दूसरा धर्वेंद्र परधान जो डाक्टर देवेंद्र परधान के पुत्र है भाजबा के पूर जो विजे राजे सिंधिया का पोता है और वहां मादावराव सिंधिया का पुत्र है इसे कहते हैं बंस के क्या कहते हैं परिवार बाद ये भी घुन की तरह है कांग्रेश से चुनकर किस तरीके से पैशे का खेल हुआ या EDPD के डर था ये करनाटक का मुख्यमंद्री जो बना गया था बसव राज बोंबई उसके पिता भी S.R. बोंबई करनाटक के पूरा मुख्यमंद्री रही ऐसे मैं एक लंबी सुची भारत में उन लोगों की जो देश के आजादी के खिलाब थे उनके भी परिवार बाद में देशक अंदर 90 राज डेटा देश बर में है यह मैंने चार का जिक्र इसलिए क्या क्योंकि यह आपके सामने है एक राज्यका मुख्यमंत्री परिवार बाद का और ृतीन के इंद्र में मंत्री है तो तो नरेंदर मोदी क्या नरेंदर मोदी मादावराव सिंधिया का संतान के रूप में जोती रादे सिंधिया को नहीं मानते क्या यह सवाल मैं इसलिए कह रहा हूं कि परिवार बात पर सवाल किया जा रहा है मैं नहीं कह रहा हूं यह जोती रादे सिंधिया को सोचना चाहिए कि आपको वो माधावराव सिंधिया का पुत्र अगर मानते हैं तो फिर परिवार बात क्यों नहीं होगा प्यूस गोयल को अगर बेत्रकाश गोयल का संता नहीं मानते हैं तो प्यूस गोल को सवाल उठाना चाहिए और अगर मानते हैं तो फिर ये परिवार बात नहीं है तो ह बरश्टा चार को लेकर के प्रास्परेंशिंटेंटेस्णल के मुताबिक दुनिया के देसों में बरश्टा चार में असी नंबर है हमारा रश्ता चार कहोड बहुत गाल बजाये जा रहा है जी स्टी के विश्य में जो भारत का टैक्स हाय 64% हिस्चेदारी देश के सबसे गरीब 50% आबादी से देश की 64% हिस्चेदारी टैक्स से उसूली जा रही है तब सवाल उठाते हैं कि पांच किलो अनाज दे रहें यह मैंने कह रहा हूं नर्यंद्र मोजी की सरकार का कोई भी अर्षास्त्री बैठे मैं दावे के साथ में कह सकता हूं कि अक्सफर्म की रिपोर्ट के मुताबिक भारत का जो टोटल रेबिनीर कठा होता है उनने 50-60 और मुझे तो लगता है कई लोग करें थे नर्यंद्र मोजी के आने से पहले 140 पर टैक्स नहीं था एक रुपए दो रुपए था सुलब का रेट वह एक रुपए दो रुपए की बज़ा दो रुपए और पांच रुपए कर दिया गया हमको तो लगता है कि उसमें भी हग रुपए देना पड़ता है यह मैं आपको कहना चाहता हूं चालिस परसद अगली आबादी देश में मध्यमबर की है उनको 33 परसट टैक्स अदा करना पड़ता है चोशट और 33 आप समझ रहे हैं और यह हो गया सताइंड़ परसट टैक्स और भारत के जो दस परसद धनवा घ्यच्दाइं है उनको टैक्स कितना देना पड़ता है मात्र तीन परतिसद कितना धन भारत के एक सोचेशट लोगों के पास इतना धन पहुचा दिया अंडरेंदर मोदी की शरकार ने जितना धन सतर करोण आवादी के पास देश में है उतना धन मात्र एक सोच्छ पूछो नरेंद्र मोदी से क्या ऐसा संभभ हो सकता है कि देश के सबसे गरीब निर्धन लोगों से 64-30 टैक्स वसूला जा रहा है और फिर गाल वजाते हैं कहते हैं पांच किलो रासन फिरी दे रहे हैं हिडन बरिक की रिपोर्ट के बात का जिक्र करना चाहता हूं हिडन बरिक की रिपोर्ट में आप सब लोगों ने देखा था कि किस तरीके से शेर बाजार में 163 पेज की इस्तिपे की रिपोर्ट भेजी है अडानी के बंदरगा में आडिटर के तोर पर देलाटर ने इस्तिपा दे दिया और 163 पेज की रिपोर्ट इस्तिपे के रूप में जो भेजी गई है शेर बाजार में उसका कारण क्या है हिडन बर्ग की रिप पूरी पड़ताल थी खातों में धोका-धड़ी का मामला था और फड़ी कंपनियों के जरिये धन गुपचुप लेंदेन का आरोप था और यह आडिटर ने उस हेला फिरी को पकड़ लिया तो आडानी नहीं मानता है और आडानी जब नहीं मानता है तो आड़ीटर ने 163 पे के बाद खुलासा हुआ कि भारत में भले ही 20 जवानों की हत्या के बाद चीन के एपस बंद कर दिये गए थे लेकिन आपको बताता हूं 63 अरब अमेरिकी डॉलर इसके अडानी के कंपनी में लगाने वाला चांग चुंग लिंग चीन का नागरिक है तो मैं यह बात भी कहना चाहता हूं यह बरश्टाचारी ही नहीं देश के साथ गद्धारी भी है क्योंकि चीन का 63 अरब अमेरिकी डॉलर अदानी की कंपनी में लगाने वाला नरंदर मोदी का यार है और नरंदर मोदी ने उसे बंदर गहा दे दिये और बंदर गहाँ के आउडिटिंग करने में ह चुनोती देता हूं नरंदर मोदी अगर वो पिंदर रावत जूट बोला है तो यह दिल्ली में मैं हूँ आपके अथाना आपके पुलिसर आपका कानून है जरा गिरफ्तार करके मुझे दिखा दो सिद्ध कर दो कि मेरा आरूप जूटा है और तब इस 63 अरब अमेरिकी ड रखे हैं और मैं भरष्टा चार काई खोड़ जिकर आपको बताता हूं 15 अगस 2021 को तालीबान की सरकार बंते अफगानिस्तान में और 16 सितंबर को अधनी के पोर्ट में मुद्रा पोर्ट गुजरात में 21 जार करोड की 3000 ड्रक्स 3000 किलो हेरवईन पकड़ी जाती है जना सोची आप यह पाट ब्रस्टा चार नहीं है चोटा सा आरोप लगने पर आपने नहू में बिना जाच परताल के आबाइड तरीके से नहू के गरीबों के घर और उनकी रोजी रोटी घठीकाने द्वस्त कर दिये पर क्या बुल्डोजर नहीं है मोधी तुमारे पास नहीं है मु देश के मद्दाताओं का अपमान करते हैं एलान कर दिया कि 2024 में भी 15 अगस्त को गर्णतंत्र दिवस्त को नर्यंद्र मोधी पर्धान मंत्री की हैस्यत से लाल के लिए से देश को संबोधिक करेगा कैसे संबब हो सकता है इसके पीछे दो बड़े कारण हो सकते हैं एक जो हमारे देश में कुछ मित्रा सवाल उठाते है एबियम की शेटिंग का और दूसरा जो हमारे देश के मुख्या नहीं दीश को चुनाव अधिकारियों के च सब्सक्राइब के उन्हें चुनाव आयों के चैन से अलग करके और अपने चैते मंत्री को सब्सक्राइब में और तोता की तरह चुनाव अधिकारियों का चैन करके इसका काक्लेट बना करके यह ऐलान इसलिए किया गया है क्या